सो Windows 11 पर अगर हम लोगों को BitLocker मैनेज करना हो या टीपीएम 2.0 की कंप्लीट सिक्योरिटी सिस्टम को समझना हो या BitLocker का password भूल गए हैं रिकवर करना हो, तो हमें क्या-क्या चीज़ें प्रोसेस में रखनी चाहिए और BitLocker क्या करता है एग्जैक्टली आप इस पूरी video में समझ पाएंगे। ओके, सो सबसे पहले ही हमारे पास एक Windows 11 का मशीन आप देख रहे हो। मैं यहाँ पे इसका password देकर लॉगिन कर लेता हूँ। एक्चुअली BitLocker एक ऐसी सिक्योरिटी है जो कि हम लोग जो भी अपनी ड्राइव बनाते हैं, जैसे कि C drive, D drive, E drive, हमारा जो भी वॉल्यूम होता है बोल सकते हैं, उसको ये इनक्रिप्ट कर देता है और उसको password प्रोटेक्टेड कर देता है। फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे देखो, अभी ये मशीन हमारी लाइव हो रही है। तो यहाँ पर अगर मैं अपने कंप्यूटर सिस्टम पे आ जाऊँ एंड माई कंप्यूटर ओपन करूँ अगर यहाँ पे this PC, तो आप देख सकते हो यहाँ पे अभी कोई ड्राइव तो नहीं है, बट सी ड्राइव है और ये ओपन है। कोई भी इस ड्राइव को ओपन कर लेगा और हमने जो भी इसके अंदर डेटा रखा हुआ है उसको आसानी से चेक कर लेगा। ऑलरेडी अगर किसी दूसरी ड्राइव पर भी हमने रखा हुआ है, फॉर एग्जांपल इस ड्राइव में है या अदर कोई ड्राइव है उसके अंदर भी है, तो बहुत आसानी से कोई भी उसकी इन्फॉर्मेशन पढ़ लेगा। हैकर अटैकर जब उस पर अटैक करेगा, रैंसमवेयर अटैक कुछ भी, तो वो काफ़ी ज़्यादा चांस होता है कि हमारा डेटा क्या हो जाए या हंड्रेड परसेंट वो डेटा करप्ट हो जाता है, उसका एक्सटेंशन चेंज हो जाता है और प्रॉब्लम होती है। तो हम चाहें कि अगर हमारा कंप्यूटर कोई एक्सेस भी ले ले और वो हमारे पर्टिकुलर जो भी कंप्यूटर सिस्टम है उसके ड्राइव का डेटा ना एक्सेस कर पाए, वो सर्फिंग कर ले, ब्राउजिंग कर ले, बट हमने जो फाइल किसी ड्राइव में रखा है उसको ना एक्सेस कर पाए, इस पर एक password लग जाए, तो इसके लिए हम लोग BitLocker इनेबल करते हैं। BitLocker इनेबल करने के लिए आप कंट्रोल पैनल से भी जाकर इनेबल कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं विंडो are करता हूँ, कंट्रोल यहाँ पे लिखूँ, कंट्रोल पैनल हमारा यहाँ पे ओपन हो जाएगा। सो ओल्डर वर्जन जो भी थे, Windows 10 हो गया, 7 हो गया, 8 हो गया, उन सब में सिस्टम एंड सिक्योरिटी के अंदर BitLocker यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। सिमिलर Windows 11 में भी आपको यहाँ से मिल जाता है। अगर आपने पेन ड्राइव वगैरह भी लगा रखा है, जैसे यहाँ पे यूएसबी फ्लैश ड्राइव है, उस पर भी आपको लगाना है, देन डेफिनेटली आप यहाँ से BitLocker टू गो का ऑप्शन है जिसके थ्रू आप लगा सकते हैं। वैसे अभी हमारे पास सिर्फ एक ड्राइव है, सी ड्राइव, जिसमें हमें BitLocker इनेबल करना है, बट अभी हम आप लोगों को बताते हैं कि कैसे एक नई ड्राइव हम लोग बना सकते हैं और उस पर हम लोग BitLocker लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डिस्क मैनेजमेंट की प्रॉपर्टी ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर हम एक नया पार्टीशन क्रिएट करते हैं। तो अभी हमारे पास यहाँ पे एक डिस्क है पाँच जी बी का, इसको मैं एक नया पार्टीशन क्रिएट कर देता हूँ।
नया पार्टीशन यहाँ से बन जाएगा और पार्टीशन का नेम यहाँ पे है न्यू वॉल्यूम, और इसको अभी कोई लेटर असाइन नहीं हुआ। I think E letter मिल गया है बट अभी यहाँ पे ई दिखा नहीं रहा है। ओके, बट my computer की प्रॉपर्टी में चेक करें तो ई ड्राइव यहाँ पे आ गया, यहाँ पे ई लिख के नहीं आ रहा है। ओके, सो बस, बस हमें एक पार्टीशन चाहिए था तो मैंने यहाँ पे पार्टीशन बना दिया। अब इसके अंदर मैंने कोई डेटा रखा, मान लिया मैंने रख दिया माई डॉक फाइल। ओके, मेरा कोई डॉक्यूमेंट फाइल है और हम चाहते हैं ये password प्रोटेक्टेड हो जाए, तो सिंपल आप इस पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखो जस्ट आपको मिल जाएगा, या मोर ऑप्शन पे क्लिक करके देख लेंगे, टर्न ऑन bit-locker का ऑप्शन मिल जाएगा, या तो डायरेक्ट यहाँ पे टर्न ऑन bit-locker मिल जाएगा, नहीं अगर है तो शो मोर ऑप्शन में आकर टर्न ऑन bit-locker यहाँ से इनेबल कर लेंगे। अब जैसे ही मैंने इनेबल पे क्लिक किया, पूछेगा एक password असाइन करो, तो मैं यहाँ से password सेलेक्ट कर लूँगा और password यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ। लाइक मैंने यहाँ पे जो भी password देना अपना दे दिया और उसके बाद मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। अब ये कह रहा है कि जो भी आपने password दिया, ये चीज़ हमेशा याद रखेंगे कि जब भी आप अपना password अप्लाई करते हो तो उसका एक Recovery की जनरेट होता है और उस र-, उस Recovery की को आप परमानेंटली कहीं पे सेव कर लें। तो यहाँ पे कह रहा है कि सेव टू अ फाइल, तो मैं सेव टू अ फाइल कर देता हूँ Recovery की का, एंड मैं डेस्कटॉप पे सेव कर देता हूँ यहाँ पे, और इसका नाम मैं रख देता हूँ बिट रेक। ओके, सेव कर दिया एंड जस्ट मुझे नेक्स्ट करना है। अब ये कह रहा है कि दो ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा आपको, या तो आप इनक्रिप्ट करो डिस्क स्पेस ओनली जो कि फ्री है, है ना, यूज्ड डिस्क स्पेस ओनली जो कि मतलब सिर्फ यूज किया गया है उसी को आप इनक्रिप्ट करना चाहते हो, या तो इंटायर ड्राइव। इंटायर ड्राइव थोड़ा सा, अ, स्लो होगा बट काफ़ी सिक्योर होगा। ओके, तो मैं इंटायर ड्राइव को क्या करता हूँ, सिक्योर कर देता हूँ। अब इंटायर ड्राइव फाइव जी बी का है, मुझे टाइम लगेगा और मुझे tutorial <laughs> बनाना है आप लोगों को, तो आप लोग इंटायर ड्राइव करना। ओके, वैसे ही चलने देना, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। फाइनली यहाँ पे compatible mode and new encryption mode, तो यहाँ पे कंपेटेबल मोड ही रहने देना आप, नेक्स्ट कर देना एंड स्टार्ट इनक्रिप्टिंग। ओके, तो अभी यहाँ पे देखो एक ब्लॉक जैसा बन गया और हमारा यहाँ पे इंक्रिप्शन स्टार्ट हो गया, ये कंप्लीट भी हो गया। ओके डन, कंप्लीट हो गया। अब इसके अंदर जो भी हमारा डेटा होगा, जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो इनक्रिप्टेड फॉर्मेट में होगी और कोई भी हैकर अटैकर बाहर से हमारे डेटा को एक्सेस नहीं कर सकता, या कोई भी हम किसी बंदे को भी अगर ये दे देते हैं तो वो भी हमारे डेटा को एक्सेस नहीं कर सकता।
तो अब यहाँ पे आ, कैसे ये लॉक इनेबल होगा, कैसे काम करेगा, इसके लिए या तो हम लोग कमांड प्रॉम्प्ट यहाँ से ओपन कर लें, कमांड से भी ये लॉक हो जाता है, अदरवाइज जितनी बार भी आपको लॉक करना होगा आपके अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना होगा। तो मैं कमांड प्रॉम्प्ट यहाँ से रन एज एडमिनिस्ट्रेटर ओपन कर लेता हूँ, जो कि आप देख रहे हो ये है। और एक स्पेसिफिक कमांड है, अगर आप रनिंग कंडीशन में जैसे अभी आपने ओपन कर रखा है इसको लॉक करना चाहते हैं तो manage hyphen B D space hyphen lock space drive का नाम कोलन लगा के एंटर कर देंगे और ड्राइव यहाँ पे लॉक हो जाएगी। आप देख सकते हैं ड्राइव लॉक हो गया। अनलॉक के लिए भी सेम हाइफन अनलॉक लगा देंगे तो वो डेफिनेटली अनलॉक हो जाएगा। बट अगर मैं यहाँ से लॉक कर देता हूँ, अब देखो इसके अंदर जो डेटा था कोई भी एक्सेस करने की कोशिश करेगा तो उससे password मांगेगा। अब फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे password भूल गया या मुझे नहीं पता मेरा password क्या है, तो हमेशा याद रखो जो डेस्कटॉप पर आपको Recovery की दिया गया था, जैसे कि यहाँ पे मैंने डेस्कटॉप पे सेव किया था BitLocker Recovery की, इसके अंदर लंबा सा एक Recovery की होगा, आप देख सकते हो ये, इसको पूरा कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद सिंपल इसको क्लोज करो, दिस पीसी पर आ जाओ और अपना जो भी यहाँ पे वॉल्यूम है BitLocker वाला उसको इनेबल करो, एंटर Recovery की, यहाँ पे Recovery की को आप पेस्ट करो। फॉर एग्जांपल मैं कंट्रोल वी करता हूँ, अनलॉक करता हूँ, ऑटोमेटिक ये उस Recovery की से ओपन हो जाएगा, आपको password देने की ज़रूरत नहीं है। और बाद में आप यहाँ पे आके राइट क्लिक करें, शो प्रॉपर्टी में आए, मैनेज BitLocker में आए और अपना password यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, देखो यहाँ पे change password, remove password, okay, सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है। टर्न ऑफ BitLocker, आप टर्न ऑफ कर देंगे, आपका डेटा भी बच जाएगा, सब कुछ ओके है। तो इस तरीके से हम लोग करते हैं पास। एक बार ये दोबारा से याद रखो, इस आ, space manage space sorry manage hyphen B D space minus L O C K space E colon enter, okay, ये पूरा है, आप इसको एंटर कर देंगे, ये लॉक हो जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग Windows 7 पर भी अप्लाई कर सकते हैं, 8 पर भी अप्लाई कर सकते हैं, 10 पर भी, विंडोज़ के हर एक ऑपरेटिंग सिस्टम पर अप्लाई कर सकते हैं। बट वो बिगनर लेवल का एडिशन नहीं होना चाहिए, जैसे होम बेसिस और ये सब नहीं होना चाहिए, नहीं तो BitLocker फीचर वो सपोर्ट नहीं करता। तो बस आप लोग ज़रूर इनेबल कर लेंगे। कितने लोगों ने इनेबल किया, क्या है, कैसे है, ज़रूर कमेंट करके बता देना। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you so much.